दोस्तों, देखते ही देखते यह 2024 आधे से ज्यादा खत्म हो चुका है और अभी भी ज्यादातर लोग अपने निर्धारित लक्ष्य के करीब तक नहीं पहुंच पाए हैं। पता है क्यों? क्योंकि ज्यादातर लोगों को यह पता ही नहीं है कि उनके पूरे दिन का समय कहाँ बर्बाद हो रहा है। तो अगर आप भी इस मायाजाल में फंस चुके हो और आप यह चाहते हो कि इस बची हुई मिसाल में अपने समय का पूरा इस्तेमाल करके इस 2024 के खत्म होने से पहले अपने लक्ष्य तक पहुंच जाओ, तो मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहो। आज मैं आपको टाइम मैनेजमेंट के बारे में केवल चार सरल स्टेप्स बताने वाला हूं, जिसके बाद आप जिंदगी में कभी भी समय बर्बाद नहीं करोगे, यह मेरी गारंटी है। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो दोस्तों, टाइम वेस्ट के बारे में जानने से पहले हमें यह समझना होगा कि आखिरकार टाइम वेस्ट करना किसे कहते हैं। अगर हम टाइम वेस्ट की डेफिनेशन की बात करें तो जब आप किसी ऐसे काम में अपना समय देते हो जो अनावश्यक है और आपकी लाइफ में कोई भी बेनिफिट्स नहीं जोड़ता, तो ऐसे काम को करना एक तरीके से टाइम वेस्ट है। जैसे कि अगर मैं एक स्टूडेंट हूं तो मेरा पहला गोल पढ़ाई करना है, लेकिन अगर मेरा ज्यादातर समय ऐसे बेफालतू के काम करने में बर्बाद हो रहा है जिनसे मुझे पढ़ाई में कोई भी बेनिफिट्स नहीं मिलने वाले, तो ऐसे काम करना एक तरीके से मेरा टाइम वेस्ट करना कहलाएगा। मगर एक कड़वी सच्चाई यह है दोस्तों की टाइम वेस्ट करने वाले ज्यादातर लोगों को यह पता ही नहीं होता कि वास्तव में उनका समय बर्बाद हो भी रहा है या नहीं। अब सवाल यह आता है कि आखिरकार हम यह कैसे पता कर सकते हैं कि हमारा टाइम वास्तव में वेस्ट हो भी रहा है या नहीं, और अगर हो रहा है तो वह कहां पर हो रहा है। तो दोस्तों, यही समस्या बेंजामिन फ्रैंकलिन के साथ भी हुई थी। एक बार कुछ यूं हुआ कि बेंजामिन फ्रैंकलिन, जो उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे, हर रोज जी जान लगाकर काम करते थे, लेकिन फिर भी लोग उनसे यही शिकायत करते थे कि वह कोई भी काम पूरा नहीं कर पाते और उनका पूरा दिन सिर्फ समय बर्बाद करने में ही निकल जाता है। हालांकि बेंजामिन फ्रैंकलिन को यह बात बहुत ही बेकार लगती थी क्योंकि उनके अनुसार वह पूरे दिन बहुत मेहनत करके काम करते थे। इसीलिए वह इस बात से पूरी तरह से फ्रस्ट्रेट हो गए थे और उन्होंने इस समस्या को समझने के लिए इसे गहराई से विश्लेषित करना शुरू कर दिया। इसके लिए उन्होंने अपने खुद के व्यवहार को अच्छी तरह से नोट करना शुरू किया। वास्तव में वह अपने पास एक डायरी रखा करते थे जिसमें उन्होंने तीन सूचियां, लिस्ट्स बनाई। पहली सूची में उन्होंने उन कामों को रखा जो उनके लिए एक राष्ट्रपति के रूप में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण थे, जैसे कि संवेदनशील राजनीतिक जानकारी और मुद्दों को गहराई से समझना और फिर उनके आधार पर कार्रवाई करना। दूसरी सूची में उन्होंने ऐसे कामों को रखा जो ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं थे, जैसे कि मीडिया को रोज इंटरव्यू देना या हर विभाग की रिपोर्ट को खुद पढ़ना।
वहीं तीसरी सूची में उन्होंने उन कामों को रखा जिन्हें आसानी से टाला जा सकता था, जैसे कि सोशल गैदरिंग्स में जाना या अपने मंत्रियों के साथ बेवजह बातचीत करना। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने अपने दिन के हर मिनट को इन तीन कैटेगरीज के हिसाब से नोट किया। एक हफ्ते के बाद उन्होंने यह नोटिस किया कि वह ज्यादा समय उन चीजों पर लगा रहे थे जिन्हें करने की वास्तव में जरूरत नहीं थी, या फिर जिन्हें आसानी से अवॉइड किया जा सकता था, जिसकी वजह से उनके पहले प्रायोरिटी में रखे गए काम कभी पूरे हो ही नहीं पाते थे। इस एक्सपेरिमेंट से वह यह बारीकी से समझ पाए कि असल में उनका समय किन कामों में बर्बाद हो रहा है। आप भी अपने लिए इसी तरह की लिस्ट तैयार कर सकते हैं, जहां आप खुद समझ पाओगे कि आपके लिए कौन-कौन से काम महत्वपूर्ण हैं और आप किन चीजों में अपना समय वेस्ट कर रहे हो। इसके लिए एक Time Traker पम्फलेट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप भी फ्रैंकलिन की तरह सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक अपने कामों को फर्स्ट प्रायोरिटी, सेकंड प्रायोरिटी और थर्ड प्रायोरिटी में डिवाइड करके असल में ऑन पेपर नोट कर पाओगे कि आपका समय किन कामों में बर्बाद हो रहा है। अब जब हमने यह समझ लिया है कि हमारे लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण काम कौन सा है और हम अपने समय को कहाँ-कहाँ व्यस्त करते हैं, तो अब सवाल यह आता है कि आखिरकार हम अपने समय का सबसे प्रोडक्टिव तरीके से कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए कई सारे मेथड्स मौजूद हैं जिन्हें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। लेकिन इससे पहले हम यह समझ लेते हैं कि आखिरकार यह प्रायोरिटी सेटिंग करना इतना ज़रूरी क्यों है। एक बार एक फिलॉसफी के प्रोफेसर ने यह डिसाइड किया कि वह अपने स्टूडेंट्स को टाइम मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट एक डेमो देकर समझाएंगे, जिसके लिए वह अपने क्लास में चार छोटे-छोटे कंकड़ और कुछ बड़े-बड़े पत्थर लेकर आए और उन्हें एक टेबल पर रख दिया। फिर प्रोफेसर ने एक छात्र को चुना और उसे जार में सारे सामान को भरने को कहा। छात्र ने तुरंत ही जार उठाया और सबसे पहले उसमें रेत यानी कि छोटे-छोटे कंकड़ भरने शुरू किए। फिर उसने थोड़े बड़े पत्थर डाले। जब उसने सबसे बड़े पत्थर डालने की कोशिश की तो देखा कि अब जार पूरी तरह से भर चुका था और वह चाहकर भी बड़े पत्थर उसमें नहीं डाल सकता था, क्योंकि अब जार में उनके लिए जगह ही नहीं बची थी। इसके बाद बाकी छात्रों ने भी यही प्रयास किया, लेकिन वे सभी असफल रहे और सारा सामान जार में नहीं भर पाए। अंत में प्रोफेसर खुद सामने आए और उन्होंने सबसे पहले जार में बड़े-बड़े पत्थर डाले। फिर उन्होंने उसमें छोटे-छोटे कंकड़ डाले और अंत में रेत डाल दी। यह देखकर सारे बच्चे हैरान हो गए। तब प्रोफेसर ने समझाया कि दरअसल यह जार हमारे पूरे दिन को रिप्रेजेंट करता है। रेत और कंकड़ हमारे उन छोटे कामों को दिखाते हैं जो कम प्राथमिकता के होते हैं, जैसे कि टीवी देखना, सोशल मीडिया चलाना या दोस्तों के साथ बिना मतलब समय बिताना। वही बड़े पत्थर हमारे उन महत्वपूर्ण कामों को दिखाते हैं जो हमारी जिंदगी की पहली प्राथमिकता होने चाहिए, जैसे कि 12 घंटे पढ़ाई करना, अपने बिजनेस में ग्रोथ हासिल करना या किसी नए स्किल को सीखना।
मगर वास्तविकता यह है कि ज्यादातर लोग अपने कामों की प्राथमिकता को सेट नहीं करते, जिसके कारण अनजाने में ही सही वे अपना अधिकतम समय उन कामों में बर्बाद कर देते हैं जो उनके लिए उतने महत्वपूर्ण नहीं होते, जिस काम को करने से उन्हें कोई ज्यादा फायदा नहीं होने वाला। इसलिए दिन के अंत में उनके पास अपनी पहली प्राथमिकता वाले महत्वपूर्ण काम को करने का समय ही नहीं बचता। इसी वजह से ज्यादातर लोग अपने मनचाहे लक्ष्य को हासिल नहीं कर पाते और दिन ब दिन समय को इस मायाजाल में फंसते चले जाते हैं। लेकिन वहीं जो लोग सुबह उठते ही सबसे पहले अपने फर्स्ट प्रायोरिटी वाले सबसे महत्वपूर्ण काम को पूरा कर लेते हैं, उनकी जिंदगी में यह रेत और छोटे कंकड़ जैसे कम प्राथमिकता वाले काम खुद ही मैनेज हो जाते हैं। इस तरह वे एक संतुलित जीवन जी पाते हैं और अपनी मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी और हाईएस्ट लेवल को एक्सेस कर पाते हैं। इसलिए आप खुद ही तय करो कि इन दोनों में से आपको कौन सी जिंदगी जीनी है। मुझे कमेंट करके यह जरूर बताइए। तो दोस्तों, अब हम समझ चुके हैं कि हमारे लिए अपनी प्राथमिकताएं सेट करना कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है और हम इसे कैसे कर सकते हैं। मगर क्यों ज्यादातर लोग प्राथमिकता सेट करने के बावजूद भी अपने निर्धारित काम को पूरा नहीं कर पाते? इसका सबसे बड़ा कारण है लैक ऑफ मोटिवेशन। अब सवाल यह आता है कि आखिरकार इस मोटिवेशन को कैसे लाया।
मम्मी देखो मेरा न्यू फोन।
हम्म, पहले दरवाजा खोल दे, कबाड़ी वाली होगी।
कबाड़ी वाली? पर ये सनग्लासेस, इयररिंग, बैग, सैंडल्स, ये सब तो मेरे हैं।
है नहीं थे, टूट गए तो तूने तो फेंक दिए।
और मैंने चिपका लिए।
ओह नो!
ओ यस।
फेंको नहीं, जोड़ो फेविक्विक।
इसके बारे में डॉक्टर पियर्स स्टील अपनी किताब द प्रोक्रेस्टिनेशन इक्वेशन में मोटिवेशन का फार्मूला बताते हुए समझाते हैं कि मोटिवेशन एक्सपेक्टेंसी एक्स वैल्यू बटा इम्पल्सिवनेस एक्स डिले, यानी कि जब आप नीचे दिए गए पैरामीटर की वैल्यू को कम करते हो तो आपका मोटिवेशन अपने आप बढ़ जाता है। जैसे कि मान लो कि आपके एग्जाम एक साल बाद हैं, तो आपके पास तैयारी के लिए बहुत ज्यादा समय बचा हुआ है, यानी कि यहाँ डेडलाइन की वैल्यू बहुत ज्यादा है। ऐसे में आपको पढ़ाई करने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। लेकिन वहीं अगर आपका एग्जाम अगले दिन हो तो आप बिना किसी बात की परवाह किए बाकी सारे काम छोड़कर पूरा सब्जेक्ट एक ही रात में पढ़ने की कोशिश करोगे, क्योंकि यहाँ पर डेडलाइन बहुत ही छोटी है। इसलिए आप प्रेशर में आकर भी अपने काम को समय से पहले ही पूरा कर लेंगे, क्योंकि यहाँ डेडलाइन बहुत छोटी होती है। इसी कारण दिमाग में उठने वाले भाव जैसे फालतू टाइम पास करने के ख्याल या आवेग भी कम हो जाता है। इस वजह से आप अपने काम पर 100% फोकस कर पाते हैं।
अब अगर आपको इस मोटिवेशन पर मजबूत पकड़ बनाए रखनी है तो हमें ऊपर दिए गए दो पैरामीटर की वैल्यू को बढ़ाना होगा, यानी एक्सपेक्टेंसी और वैल्यू के लेवल को हाई करना होगा। जब वैल्यू बढ़ती है तब मोटिवेशन भी बढ़ता है। मतलब जब आपको यह पता चले कि आपकी पढ़ाई करने से आप एक ऐसी दवा की खोज कर सकते हैं जो आपकी मां की जान बचा सकती है, तो चाहे हालात कैसे भी हों, आपका मोटिवेशन कभी कम नहीं होगा। अगर आपके अंदर इस तरह की वैल्यू नहीं है तो कभी भी आप में मोटिवेशन पैदा नहीं हो सकता। जैसे अगर मैं कहूं कि आप इस किताब का एक पेज पढ़कर दिखाओ तो मैं आपको दस हजार रुपए दूंगा, तो आप बिना देर किए कुछ ही समय में यह काम पूरा कर दोगे, वह भी पूरे मोटिवेशन के साथ, क्योंकि आपको खुद पर भरोसा होगा कि यह छोटा काम आप किसी भी हालत में कर ही लोगे। लेकिन अगर मैं कहूं कि आपको दस अंग्रेजी किताबें पढ़नी हैं और उन्हें लाइन बाय लाइन याद भी रखना है और इसके लिए मैं आपको एक लाख रुपए दूंगा, तो शुरुआत में भले ही आप पैसों के लालच में हाँ बोल दो, लेकिन समय के साथ आपका आत्मविश्वास डगमगाने लगेगा। आप सोचोगे कि यार यह कैसे हो पाएगा। इस डगमगाने की वजह से ही आपका मोटिवेशन कुछ ही समय में खत्म हो जाएगा। इसलिए अगर मोटिवेशन बढ़ाना है तो इन दो पैरामीटर की वैल्यू को भी बढ़ाना होगा और अन्य दो पैरामीटर इंपल्सिवनेस और डिले की वैल्यू को कम करना होगा। अब सवाल यह आता है कि इसे हम प्रैक्टिकली कैसे इस्तेमाल करें और सिर्फ एक ही काम पर एक सौ परसेंट फोकस कैसे करें। इसका एक आसान तरीका यह है कि आप खुद को किसी भी काम के लिए सिर्फ 25 मिनट का समय दें और इस 25 मिनट में पूरी एकाग्रता के साथ काम करें। जब 25 मिनट पूरे हो जाएं तो 5 मिनट का ब्रेक लें। इस तरह आपके सामने एक छोटी डेडलाइन होती है और 25 मिनट बाद आपको 5 मिनट का ब्रेक मिलता है, जिसमें आप अपनी मनपसंद चीजें कर सकते हैं। इससे आपके मन में उठने वाली अनचाही इच्छाएं शांत हो जाती हैं और आप 100% फोकस के साथ 25 मिनट का काम पूरा कर लेते हैं। जैसे ही आप पहला 25 मिनट पूरा करते हैं, आपको यह यकीन हो जाता है कि आप जो करना चाहते थे उसमें आपको परिणाम मिल रहा है। इससे आपका मोटिवेशन और भी बढ़ जाता है। जितना आप इस मेथड को फॉलो करते हैं, आपका मोटिवेशन लेवल उतना ही बढ़ता जाता है। यही वजह है कि मैं खुद भी हर दिन इसे फॉलो करता हूं। इसलिए मैं आपको भी सलाह दूंगा कि इसे एक बार आजमा कर देखें और अगर काम करने में मजा नहीं आया तो कमेंट में लिखें। लेकिन अगर मजा आया तो इस वीडियो को देखने वाले हर इंसान को बताना कि यह कितना कारगर है। अंत में धन्यवाद दोस्त।